आजकल आप लोग सुनते हैं कि GYM में किसी को दिल का दौरा पड़ गया, या एक इंसान बहुत मस्कुलर था, GYM करता था, रेगुलरली GYM जाता था, उसको दिल का दौरा पड़ गया। तो आखिर ये क्यों होता है, आज हम इस पे बात करेंगे। और क्या GYM के अंदर एक्सरसाइज रिस्पॉन्सिबल है दिल के दौरे के लिए, या कुछ और है, गलत एक्सरसाइज जिम्मेदार है, या फिर खान पान जिम्मेदार है। तो आज हम इस सब पे डिटेल बात करेंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, I can well hit करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, और जो भी आपका सुझाव है या जो सजेशन है या फिर आप कोई video चाहते हैं तो आप हमें ज़रूर लिखिए, हम उसको कंसीडर करेंगे और कोशिश करेंगे कि आपको रिप्लाई मिले उसका। तो GYM में HEART ATTACK क्यों आ रहे हैं, आज हमारा ये टॉपिक है, आप इस पर डिटेल डिस्कशन होगा। देखो, सबसे पहली बात मैं आपको बता दूं कि दिल के दौरे का कोई डायरेक्टली GYM से तो संबंध नहीं है, लेकिन GYM के अंदर जो चीज़ें होती हैं वो ज़रूर प्रभावित करती हैं आपके स्वास्थ्य को, और दिल के दौरे में, दिमाग के दौरे में वो कंट्रीब्यूट करती हैं। अब वो कौन सी चीज़ें हैं? सबसे पहली बात, GYM में जो सबसे गलत चीज़ होती है कि आपके इंस्ट्रक्टर्स, आपके कोच आपको प्री वर्कआउट दे देकर वो आपसे वर्कआउट निकलवाने की कोशिश करते हैं, और आप बड़े पॉजिटिवली कॉन्फिडेंस में आके ज़्यादा से ज़्यादा वर्कआउट डेली करने की कोशिश करते हैं। तो ये एक बिल्कुल नॉन साइंटिफिक, बिल्कुल नॉनसेंस, गमारों वाली प्रैक्टिस है, ये आप मत करिए। पहले आप एक बेसिक बात समझिए कि आप इंसान हैं और इंसान ही आप रहेंगे। मेंटली, फिज़िकली आपकी एक लिमिटेशन है, आप उस लिमिटेशन को क्रॉस करेंगे तो फिर आपको बीमार होना पड़ेगा, दिल दिमाग के दौरे का रिस्क आपके साथ जुड़ेगा। अब प्री वर्कआउट में प्रॉब्लम क्या है कि प्री वर्कआउट के अंदर most of the pre workout contain a maximum caffeine. Caffeine का जो डोज है वो एक दिन के अंदर 200 mg है, यानी 1 से 2 चम्मच। और GYM में जो प्री वर्कआउट लिया जाता है, जो स्टडी हमारे सामने आई है, 8 से 10 चम्मच तक, यानी कि 800 mg से 1000 mg तक CAFFEINE लेते हैं बच्चे। तो इस CAFFEINE का नेगेटिव इम्पैक्ट ये होता है कि एक तो आपकी स्लीप की क्वालिटी डिस्टर्ब हो जाती है, आपको गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है, आपका ब्लड प्रेशर और आपका पल्स रेट बढ़ जाता है, और आपको एक कार्डियो मायोपैथी का रिस्क होता है, यानी कि आपको कार्डियक प्रॉब्लम्स, यानी एक लोड आ जाता है। हाँ, उससे आप अच्छा वर्कआउट तो कर पाते हैं, लेकिन CAFFEINE एक सेडेटिव, साइको सेडेटिव ड्रग है, आप इसको ये समझिए, वो एक नशा है। हाँ, उसमें आप थोड़े से एंशियस हो जाते हो, एक्टिव हो जाते हो, आप फोकस कर पाते हो, बट इसका मतलब ये नहीं है कि वो नशा नहीं है। Caffeine is a bad category of sedation like a steroid. तो CAFFEINE का एक्सेसिव यूज़ आपको दिल और दिमाग के दौरे के रिस्क को बढ़ाता है। अब नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं हम, स्टीरॉइड।
स्टीरॉयड भी लोग प्री वर्कआउट की तरह ही यूज़ करते हैं कि स्टीरॉयड से हमें भाई कोई कहता है कि हमारे मसल्स आ जाएंगे, कि कट लग जाएंगे, बहुत सारे इसके ऑब्जेक्टिव हो सकते हैं। देखो, स्टीरॉयड एक इस कैटेगरी की medicine होती हैं कि वो आपको इमीडिएटली आपके मेटाबॉलिक यानी आपकी जो स्ट्रेंथ है उसको बढ़ा देते हैं, लेकिन उसके सेम टाइम अपने साइड इफ़ेक्ट होते हैं। आपको गांठ बन सकती है, आपका बीपी बढ़ सकता है, आपका शुगर बढ़ सकता है, आपको दिल का दौरा आ सकता है, आपको दिमाग का दौरा पड़ सकता है, आपकी किडनी पे फ़र्क पड़ सकता है और आपका फैटी लीवर हो सकता है। तो ये सब स्टीरॉयड के साइड इफ़ेक्ट हैं। उसके बाद आता है कि एक्सेसिव हार्ड वर्कआउट, यानी कि ज़्यादा वेट लिफ्टिंग करना, एक्सेसिव ज़्यादा वर्कआउट करना। ज़्यादा वर्कआउट करने से, ज़्यादा तेज़ ट्रेडमिल पे दौड़ने से या साइकिलिंग करने से आपको टैकीकार्डिया होता है, यानी कि आपके दिल की धड़कन बढ़ जाती है। मतलब ये है कि हमारी नॉर्मली 60 से 70 के बीच पल्स रेट होता है दिल की धड़कन, और ये लगभग डबल यानी 120 तक हमारी बॉडी इसको मैनेज कर लेती है। यदि 120 से ज़्यादा आपका दिल का धड़कन बढ़ रहा है ड्यूरिंग एक्सरसाइज तो आप कार्डियक रिस्क में हैं, यानी आपको अचानक दौरा पड़ सकता है और आपकी डेथ भी हो सकती है। उसके बाद और भी दूसरे फैक्टर हैं कि प्री वर्कआउट से और आपके स्टीरॉइड से और जो प्रोटीन आप लेते हो, गेनर जिन्हें आप कहते हो, उससे आपका कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड बढ़ता है, यूरिक एसिड बढ़ता है, फैटी लीवर होता है, जिससे कि आपको क्लॉटिंग का रिस्क यानी कि आपको क्लॉटिंग का रिस्क बॉडी के अंदर बढ़ जाता है। तो ये सबसे बड़े फैक्टर हैं। और मैं आपको स्पेशली एडवाइस करूंगा कि लिमिटेड एक्सरसाइज करें, अपनी क्षमता को समझें, नेचुरल फूड लें, आप ड्राई फ्रूट्स खाएं, आप दूध पिएं, आप अंडा खाएं, आप सोयाबीन लें, ये सब आप रखें। और आप एक्सरसाइज क्यों कर रहे हैं उसका ऑब्जेक्टिव क्या है पहले वो सोचें। यदि आप fitness के लिए एक्सरसाइज कर रहे हैं तो फिर आपको ऑब्सेसिव होने की कोई आवश्यकता नहीं है, आपको प्री वर्कआउट की कोई आवश्यकता नहीं है, CAFFEINE की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। 1-2 spoon coffee is normal for you. इससे ज़्यादा आप लेंगे तो अपने आप को लोड करेंगे और आप अपने साथ एक लाइफ थ्रेटनिंग रिस्क के साथ आप जाएंगे। तो GYM आप कर रहे हैं, GYM रेगुलरली GYM कर सकते हैं, लेकिन नॉर्मल एक्सरसाइज करें, रिपीटिशन पे फोकस करें। एक्सेसिव वेट उठाने से कोई फ़ायदा नहीं होता है अकॉर्डिंग रिसर्च। आप जितना रिपीटिशन देंगे मसल्स को उतनी मसल्स आपकी स्ट्रेंथन होंगी, मजबूत होंगी। यदि आप बहुत ज़्यादा वेट उठाएंगे तो उससे आपको एक रिस्क बढ़ेगा। आप रिपीटिशन पे ध्यान दें, आप हल्के वेट से लंबी एक्सरसाइज करें। Thank you very much and take care yourself.